नमस्कार स्वागत आपका निलमपवार डेली तड़का मैं दोपेर के बजगे एक तकरीबन तबी कर लेते लंच की तियारी आज बनाएंगे लंच में पालक का साग बाजरे की रोटी बिल्कुल देशी स्टाइल यह मैंने एक उटी पालक को अच्छे से साप करके धोकर अख लिया है इसको गरम पानी में पांच मिट डालके और डखके रख देते हैं हमें पालक को उबालना नहीं है उबालने से उमेरा पालक का जो हरया रंग है वो खराब हो जाता है मेरी पालक को गरम पाणी में पांच मिन्ट हो गए अब इसका पानी निकालके ठंडी ओने के बाद इसको मिक्सी में ग्राइंड कर लिखते हैं कढाई में दो टी स्पून के करीब तेल थोड़ा जीरा जीरा अच्छे से तो रखने के बाद में एक कटा प्याज थोड़ा लाल मेच पाउडर गोपटे टमातर थोड़ा निकाल थोड़ा निकाल थोड़ा थोड़ा निकाल प्रणा निकाल में याजा के पाउड़ा निकाल कमातर थोड़ा है यह मैंने पान लग्द राइंड कर ली थोड़ा सा पानी इसको पांच मिट के लिए डखके पका लिए हमारा साग पकता है तब तक थोड़ी तड़का की तैयारी कर लेते हैं दो टीस्पून के करीब तेल चाहो तो आप गी भी यूज कर सकते हो थोड़ा सा लस्टन कटा है अमारा लस्टन ब्राउन हो गया गैस कोकर देते हैं बंद थोड़ा जीरा 10 ल स्टीस्पून हें थोब खूफब्सारहहरा रधन्य एक आँ यह मैंने जो मसाओ तड़का बनाया है रवस्तन वाला यह रवस्तन और उसका हींग का तड़का प्रेस करीम पलक का देशी तरिके से बना साग तयार अ करके ठें दमादशा ही долж वंसाल उसका है जातिा जाति!! अ का पाल का देशी हो सकता बना आतिनकंड़ का जल माँ से थाथ हो心म अ कि बयाँ अ वह रज़का है तर बड़कान कहा है कि यह रग झाल रवस्तन का र guardians